हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप Groww एप्लीकेशन का यूज करके option trading में एक stop loss ऑर्डर भी लगा सकती हैं और एक Target ऑर्डर भी लगा सकते हैं। हो सकता है लास्ट टाइम आपने जब अपनी option trading की जो ओपन पोजीशन है उसके ऊपर stop loss ऑर्डर तो लगा लिया होगा, बट जैसे ही आप Target ऑर्डर प्लेस करने गए होंगे आपका ऑर्डर रिजेक्ट हो गया होगा। आपसे वहां पर लिख के आ गया होगा कि आपको इतने इतने फंड्स ऐड करने होंगे अगर आपको वो ऑर्डर प्लेस करना है। तो इस वीडियो को पूरा देखने के बाद आपको वो प्रॉब्लम नहीं फेस करनी पड़ेगी। इस वीडियो में मैंने बैंक निफ्टी का एक पुट ऑप्शन बाय भी किया है और उस ओपन पोजीशन के ऊपर अपना stop loss ऑर्डर भी लगाया है और एक Target ऑर्डर भी लगाया है। दोनों ऑर्डर प्लेस भी हुए हैं, वो भी आपको देखने को मिलेगा। साथ ही साथ उनमें से एक ऑर्डर को मैंने हिट भी करवाया है ताकि ये पता लग सके कि हमारी प्राइस हिट होने के बाद हमारा ऑर्डर कहीं रिजेक्ट तो नहीं हो जाता है। हमारा ऑर्डर आज की वीडियो में एग्जीक्यूट हुआ है, कैसे एग्जीक्यूट हुआ है और उसके बाद आपको क्या स्टेप लेने हैं, सारी चीजें मैंने इस वीडियो में पूरा बताई हैं। तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा। वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक जरूर करना, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, बेल आइकन को जरूर दबाना ताकि आपको लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशंस मिलती रहे। इसके अलावा दोस्तों अगर आपका इस वीडियो के रिगार्डिंग या फिर स्टॉक मार्केट के रिगार्डिंग कोई सवाल है तो आप कमेंट बॉक्स से मुझसे पूछ सकते हैं, आपको उसका रिप्लाई जरूर मिलेगा। So guys, without wasting the time let's get started.
दोस्तों अभी मैं आ चुका हूं अपने Groww एप्लीकेशन के ऊपर एंड यहाँ पर हम लोग फीचर एंड ऑप्शंस में एक ट्रेड लेने वाले हैं। तो हम क्लिक करते हैं f&O में एंड then बैंक निफ्टी में मैं क्लिक करता हूँ। मैं बैंक निफ्टी की एक ट्रेड लेने वाला हूँ। देन इसके बाद आप देख लीजिएगा यहाँ पर ऑप्शन चेन आ जाती है। ये ऑप्शन चेन क्या होती है, कैसे इसको समझा जाता है, अगर आपको इसके ऊपर वीडियो चाहिए तो प्लीज़ मुझे कमेंट ज़रूर करना कि ऑप्शन चेन को कैसे हम समझ सकते हैं, क्या क्या फैक्टर्स होते हैं यहाँ पर, ये ओ आई क्या होता है, कॉल प्राइस और ये पुट प्राइस क्या होता है, ये सारी चीज़ें मैं बता दूंगा। तो इसके लिए वीडियो में कमेंट जरूर करना कि आपको इसके ऊपर वीडियो चाहिए। तो अभी मैं यहाँ पर एक कॉन्ट्रैक्ट बाय करता हूँ बयालीस हज़ार तीन सौ का। यहाँ पर एक जो पुट है उसको मैं बाय करूँगा जो कि दस रुपये तीस पैसे का चल रहा है करीबन, क्योंकि मेरे पास अभी फंड्स हैं करीबन तीन सौ बीस रुपये, तो उसके अकॉर्डिंगली ही मैं यहाँ पर आज की वीडियो में एग्जाम्पल के लिए यहाँ पर एक ट्रेड ले रहा हूँ। तो अभी मैं क्लिक करता हूँ बाय के ऊपर, देन आप देख सकते हैं नीचे लिखा भी है balance three hundred twenty rupees, that's it. इसके ऊपर मेरे पास कोई भी फंड नहीं है, इसके अकॉर्डिंगली ही मैं यहाँ पर एक ट्रेड लूँगा और उसमें एक stop loss लगाऊंगा और उसमें एक Target भी लगाऊंगा, ठीक है। तो आप देख सकते हैं एक लॉट होता है बैंक निफ्टी का, वो पच्चीस क्वांटिटी होती है उसमें, तो हम ट्वेंटी फाइव ऑलरेडी फिल है। मार्केट प्राइस है तो मार्केट पर ही मैं इसे बाय कर देता हूँ। बाय ऑर्डर कंप्लीट हो गया है, डन कर देते हैं। एंड डैशबोर्ड में आप देख सकते हैं एक पोजीशन हमारी आ चुकी है। बैंक निफ्टी आठ दिसंबर का कॉन्ट्रैक्ट है, ये बयालीस हज़ार तीन सौ का पुट है, पच्चीस क्वांटिटी है, यानी कि सिर्फ एक लॉट है यहाँ पर। आप देख सकते हैं प्रॉफिट एंड लॉस भी चल रहा है, करीबन पाँच रुपये, सात रुपये, छः रुपये ऐसे नुकसान हो रहा है, कोई बात नहीं। अभी हम लोग यहाँ पर एक stop loss लगाते हैं, क्यों यार ज़्यादा नुकसान हो जाएगा तो दिक्कत हो जाएगा ना। तो अभी stop loss लगाने के लिए आपको इसी ओपन पोजीशन के ऊपर क्लिक करना है।
Then add stop loss के ऊपर क्लिक कर रहे हैं। देन ऊपर से आप सेटिंग पे क्लिक करिएगा और एक रेगुलर ऑर्डर की बजाय आपको इसे जीटीटी ऑर्डर में सेलेक्ट कर देना है। तो जैसे ही आप जीटीटी ऑर्डर सेलेक्ट कर देंगे, अब नीचे देख सकते हैं वैलिडिटी इसकी हो जाती है एक्सपायरी, यानी कि ये एक्सपायरी डेट तक ये ऑर्डर आपका वैलिड रहेगा। तो अभी कंटिन्यू पे क्लिक करते हैं और हमने टेन रुपीज़ सिक्सटी फाइव पैसे पे बाय किया है, तो मान लीजिए हम इसे आठ रुपये पे अपना stop loss ऑर्डर लगाना चाहते हैं, तो हम एट रुपीज़ फिल करके एस एल सेल के ऊपर क्लिक कर देंगे और हमारा डन कर देंगे। तो आप देख सकते हैं एक नया ऑर्डर बन के आ जाता है जीटीटी ऑर्डर में। ये हमारा एक सेल ऑर्डर प्लेस हो चुका है कि जैसे ही ये शेयर आठ रुपये पे जाएगा इसे एग्जिट कर दिया जाएगा। अभी हम लोग इसके लिए Target ऑर्डर प्लेस करने चलते हैं। तो अभी हम इसी के ऊपर क्लिक करेंगे, एग्जिट के ऊपर क्लिक करेंगे, देन हम लोग सेटिंग के ऊपर क्लिक करके जीटीटी ऑर्डर दोबारा से सेलेक्ट करेंगे एंड कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे और ट्रिगर प्राइस फिल कर देते हैं fifteen rupees. Fifteen rupees fill करके हम लोग सेल के ऊपर क्लिक कर देते हैं और डन कर देते हैं। तो अभी आप देख सकते हैं जीटीटी ऑर्डर में ये दोनों ही ऑर्डर हमारे प्लेस हो चुके हैं। एक ऑर्डर हमारा stop loss के लिए है, जिसमें आप देख सकते हैं नीचे लिखा है एट एट रुपीज़, क्योंकि ये हमारा सेल ऑर्डर आठ रुपये पे लगा है। और एक और देख सकते हैं आप जीटीटी ऑर्डर है, जहाँ पर आप देख सकते हैं सेल ऑर्डर हमारा प्लेस है फिफ्टीन रुपीज़ पे, तो एट फिफ्टीन रुपीज़ लिखा है। तो ये हमारा Target ऑर्डर है। तो ये दोनों ही ऑर्डर प्लेस हो चुके हैं। अभी अगर आप जीटीटी ऑर्डर की बजाय रेगुलर ऑर्डर प्लेस कर रहे होते तो वहाँ पर आपसे फंड ऐड करने को कह देता। तो अभी हम लोग इनमें से एक ऑर्डर को हिट भी करवा के देख लेते हैं, क्योंकि क्या पता हिट करने के टाइम हमारा ऑर्डर रिजेक्ट हो जाए और हमसे बोल दे कि आपको और फंड्स की ज़रूरत है। तो देखो दोस्तों, हमारा लॉस अभी बढ़ रहा है, तो हम लोग अपनी stop loss प्राइस को यार मॉडिफाई कर लेते हैं। तो stop loss ऑर्डर हमारा ये नीचे वाला है, जहाँ पर लिखा है sell order at eight rupees, इसको क्लिक करते हैं, मॉडिफाई पे क्लिक करते हैं। Current market price nine rupees twenty five पैसे चल रही है। तो अपने ट्रिगर प्राइस को हम लोग सेट कर देते हैं यार नाइन रुपीज़ पे, नाइन पे क्लिक करते हैं। नीचे आप देखते हो वार्निंग लिख के आ जाती है trigger price too close to last traded price. LTP के काफ़ी पास है ट्रिगर प्राइस, तो आपको वो जो नीचे वैल्यूज दी हैं एट रुपीज़ सिक्सटी पैसे, आपको उससे कम रखनी पड़ेगी या फिर नाइन रुपीज़ टेन पैसे उससे ज़्यादा रखनी पड़ेगी। तो हम लोग भी उसके अकॉर्डिंगली यार मॉडिफाई कर लेते हैं अपनी ट्रिगर प्राइस को। तो अभी हम लोग इसे मॉडिफाई कर लेते हैं आठ रुपये सत्तर पैसे पे, ठीक है। सेवन पे क्लिक कर दिया, मॉडिफाई सेल पे क्लिक कर दिया, मॉडिफाई हो चुका है ऑर्डर। जीटीटी ऑर्डर में आप देख सकते हो एट रुपीज़ सेवेंटी पैसे पे सेट हो गया है। Current market price eight rupees eighty पैसे या नाइन्टी पैसे चल रहा है। चलिए थोड़ा सा वेट करते हैं इसे एट रुपीज़ सेवेंटी पैसे आने तक।
A few moments later.
तो दोस्तों अभी हमारी प्राइस एट रुपीज़ सिक्सटी पैसे के अप्रॉक्स हो चुकी है। इसको भी हम ऑर्डर को रिफ्रेश करके देखते हैं, हमारा ऑर्डर हिट हो चुका है। आप देख सकते हो हमारी जो बैंक निफ्टी की ओपन पोजीशन थी वो क्लोज हो चुकी है। Minus fifty two rupees fifty पैसे का हमें लॉस हुआ है। और जो हमने देखिए एक फिफ्टीन रुपीज़ पे अपना Target ऑर्डर सेट किया था वो अभी भी हमारा जीटीटी ऑर्डर में ऑलरेडी प्लेस हो रखा है। तो हमारा stop loss ऑर्डर आप देख सकते हो हिट हो चुका है, हमें मार्केट से एग्जिट कर दिया गया है। दोस्तों जैसे ही आपकी ये ओपन पोजीशन क्लोज हो जाए, आपको अपने बाकी के जो जीटीटी ऑर्डर हैं उन्हें कैंसिल कर देना है ध्यान से।
अगर नहीं करेंगे तो देखिए उस केस में क्या हो सकता है। आप देखिए अभी हमारी ओपन पोजीशन क्लोज हो चुकी है, बट अभी एक जीटीटी ऑर्डर में हमारा बैंक निफ्टी का 8 दिसंबर 42,300 का पुट अभी हमने सेल पे लगा रखा है, जिस पे हमने प्राइस सेट कर रखी है फिफ्टीन रुपीज़। तो जैसे ही इस ऑप्शन की प्राइस फिफ्टीन रुपीज़ आएगी हमारे इस कॉन्ट्रैक्ट को सेल कर दिया जाएगा। बट मेरा तो ऑर्डर रिजेक्ट हो जाएगा क्योंकि मेरे पास फंड ही नहीं है। क्योंकि आपको पता होगा कि जब हम लोग ऑप्शन को सेल करते हैं तो हमें अप्रॉक्सीमेटली नाइन्टी थाउजेंड या फिर 1 लाख या फिर उससे ऊपर का अमाउंट चाहिए होता है। तो इसीलिए जो मेरा ये सेल का जीटीटी ऑर्डर है ये रिजेक्ट हो जाएगा। बट हमें उस चीज़ का वेट नहीं करना है। जैसे ही आपकी ओपन पोजीशन क्लोज हो जाए आपको अपने बाकी के जीटीटी ऑर्डर कैंसिल कर लेने हैं। अदरवाइज अगर मेरे फंड में पैसा होता तो ये मेरी एक नई पोजीशन बना दी जाती और हमारी एक और ओपन पोजीशन हो जाती जो कि हमारा एक सेल ऑर्डर प्लेस हो जाता। तो इसीलिए मैं इसको कैंसिल कर दूंगा और मेरा ये जो बाकी का जीटीटी ऑर्डर था ये अभी कैंसिल हो चुका है। डन पे क्लिक कर देते हैं। आप देख सकते हैं कोई भी ऑर्डर अभी प्लेस नहीं है।
सो गाइस, आपने देखा यहाँ पर मैंने फिफ्टी टू रुपीज़ का करीबन लॉस बुक किया, साथ ही साथ मुझे ट्वेंटी रुपीज़ बाइंग के टाइम ब्रोकरेज पे करना पड़ा होगा और बीस रुपये सेलिंग के टाइम ब्रोकरेज पे करना पड़ा होगा। इसके अलावा थोड़े से चार्जेस और गए होंगे, तो करीबन सौ रुपये का मुझे यहाँ पर नेट नुकसान हुआ है। बट कोई बात नहीं, कम से कम आपको ये तो समझ में आ गया होगा कि कैसे अपनी ऑप्शन के ट्रेडिंग की पोजीशन के ऊपर आपको एक stop loss लगाना है और एक Target ऑर्डर लगाना है। तो मेरा सौ रुपए का लॉस तो कुछ भी नहीं है, कम से कम आपके आने वाले जो लॉसेज हैं वो stop loss ऑर्डर प्लेस करने के बाद बच जाएंगे और Target ऑर्डर प्लेस करने के बाद आपका जो प्रॉफिट है वो भी बुक हो जाएगा। So guys, that's all in today's video. इस वीडियो के रिगार्डिंग कोई सवाल रह जाता है आपका तो कमेंट बॉक्स में मुझसे जरूर पूछना, आपको उसका रिप्लाई जरूर मिलेगा। ज्यादा से वीडियो को लाइक जरूर करना। मिलेंगे आपसे एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।